जहां एक तरफ जोरों शोरों से बीजेपी कर्नाटक में रोड शो कर रही है, वहीं दूसरी तरफ एबीपी सी वोटर सर्वे में लोगों से बीजेपी को लेकर और उनके काम को लेकर सवाल पूछे जाने पर लोगों द्वारा दिए गए जवाब किसी को भी चौंका सकते हैं। एबीपी न्यूज़ द्वारा किए गए ओपिनियन पोल में कर्नाटक के लोगों से राज्य सरकार के कामकाज के बारे में पूछा गया, जिनके जवाब हैरान कर देने वाले थे। आपको बता दें कि इस पर महज उनतीस प्रतिशत लोगों ने की बसवराज सरकार के कामकाज को अच्छा बताया है। इसमें इकतीस प्रतिशत लोगों ने बीजेपी सरकार के कामकाज को औसत बताया और वहीं कर्नाटक के 50 प्रतिशत लोगों ने भाजपा सरकार के कामकाज को खराब माना है। ये आंकड़े साफ-साफ दर्शाते हैं कि चाहे आप रोड शो कर लीजिए या आप धर्म के नाम पर राजनीति तलवारें चला लीजिए, लेकिन जब तक असल मुद्दों को नहीं देखेंगे तब तक आपकी जीत Karnataka के विधानसभा चुनाव में होनी काफी मुश्किल है, क्योंकि कर्नाटक की जनता भक्त हो सकती है लेकिन अंधभक्त नहीं हो सकती। उन जिसमें आपको फिर से बता दिए, Karnataka के 50% लोग बीजेपी सरकार के कामकाज को खराब मानते हैं। तो वहीं देशनीति ओपिनियन पोल के मुताबिक भाजपा को 70 टू 75 सीटें, कांग्रेस को 130, तो वहीं देशनीति ओपिनियन पोल के मुताबिक भाजपा को 70 के आसपास, कांग्रेस को 130 के आसपास और जेडीएस को 20 से 22 के आसपास सीटें मिलने का अनुमान है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि कर्नाटक विधानसभा चुनाव 2024 सीटों के लिए मतदान 10 मई को होगा और उनका फैसला 13 मई को आएगा। साथ ही ऐसा माना जा रहा है कि इस बार कर्नाटक में मुख्य लड़ाई बीजेपी, कांग्रेस और जेडीएस के बीच मानी जा रही है। फिलहाल Karnataka की स्थिति यह है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को रोड शो कर बीजेपी के लिए माहौल सुधारने की कोशिश करनी पड़ रही है और वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस कर्नाटक के लोगों को बीजेपी के सच और उनकी परेशानियों से रूबरू करवाने में लगी हुई है। इस समय सबसे ज़्यादा माहौल गर्म कर्नाटक में ही है, क्योंकि जैसा कि आप जानते हैं कि चुनाव सर पर आ चुके हैं और राजनीतिक पार्टियां लगातार तैयारी में जुटी हुई हैं। अब देखना यह है कि किसको कर्नाटक की जनता जिताएगी और किसको हार का मुंह देखना पड़ेगा। लेकिन तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ देशनीति में और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद।
आपका एक सब्सक्राइब हमारे लिए महत्वपूर्ण है। देश नीति को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।